Hello students, welcome to Parangat computer education. मैं yogendrasinghyadav आपका स्वागत करता हूं। आज हम इस वीडियो में सबसे पहले आपको बताएंगे फ़िल्टर। हम बहुत सारे फ़िल्टर यूज़ करेंगे, तो सबसे पहले हम आर्टिस्टिक पे जाएंगे और आर्टिस्टिक मीडिया के जो फ़िल्टर्स हैं उनकी बात करते हैं। होता क्या है, मान लीजिए हमने कोई फ़ोटो ले ली, जैसे कि हमने बच्चे की फ़ोटो ले रखी है। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे जाएंगे आर्टिस्टिक मीडिया पे और कलर्ड पेंसिल ले लेंगे। अगर हम इस चित्र को कलर पेंसिल से बनाते तो वो कैसा लगेगा। मैंने कलर्ड पेंसिल ले ली है। यहाँ पे देखिए एक माइनस का चिन्ह है, एक प्लस का चिन्ह बना हुआ है। मैं माइनस करके इस फोटो को छोटा कर ले रहा हूँ, जिससे मुझे पूरी की पूरी फ़ोटो दिखाई दे। खींच भी सकते हैं हाथ से। ये देखिए इस प्रकार की फ़ोटो लग रही है। पेंसिल का जो विड्थ है, मोटाई अगर मैं कम करता हूँ तो ये कुछ इस प्रकार से लग रही है फ़ोटो, और पेंसिल की मोटाई अगर हम बढ़ाते हैं तो ये इस प्रकार से लग रही है। मैं थोड़ा सा कम कर लेता हूँ। जो आपको बेटर लगे आप वहाँ पर इसे फिक्स कर सकते हैं। स्ट्रोक का मतलब होता है लाइन है, जो इसकी लाइनें हैं वो देखिए अंदर चली गई हैं, और लाइनें हम चाहते हैं बिल्कुल बाहर निकल के हमें दिखाई दें, तो हम इन्हें बाहर कर सकते हैं। जितना बढ़ाते जाएंगे उतनी ये बाहर हो जाएंगी। इसके अलावा पेपर की जो ब्राइटनेस है वो मुझे कम करनी है तो मैं कम कर सकता हूँ। ये देखिए बिल्कुल ब्लैक हो गया है, और बढ़ानी है तो मैं इसे बढ़ा सकता हूँ। यहाँ पे ओके करते हैं, देखिए चित्र कैसा आता है। अब ये बन रहा है, ये देखिए बन के आ गया। मैं इसे सेव एज कर देता हूँ। मैं सेव कर रहा हूँ इसे ई ड्राइव में, वीडियोज़ में जाके मैंने इसे सेव कर दिया। तो इस प्रकार से हम फोटो ले सकते हैं। कंट्रोल जेड कर लेता हूँ, दोबारा वैसे ही फोटो आ गया। दूसरा फिल्टर ले लेते हैं। बहुत अच्छा फोटो बना था वो। कंट्रोल जेड अगर मैं दोबारा करूँ तो आप देख सकते हैं ये बहुत ही अच्छा लग रहा है, सुंदर लग रहा है, लग रहा है किसी ने पेंसिल से बनाया हुआ है। इसका आर्टिस्टिक में और भी है, कॉन्टूर है, ड्राई ब्रश है, फ्लेम ग्रेन है, नियॉन ग्लो है, पैलेट नाइफ है, पेस्टल रैप है, मतलब बहुत सारे इसमें। अगर मैं वाटर कलर से बनाता हूँ, एक ऊपर का कर लिया, एक नीचे का ले लेते हैं। वाटर कलर से अगर हम इस चित्र को बनाएंगे तो ये कैसा लगेगा। देखिए फ़ोटो को मैंने छोटा कर लिया है। अब देखिए अगर मैं इसे ब्रश देख रहा हूँ, थोड़ा हल्का हल्का सा चेंजेस हो रहा है। इंटेंसिटी कम करेंगे तो थोड़ा साफ हो रहा है फ़ोटो, ज़्यादा करने पे वो ब्लैक हो रहा है फ़ोटो। या हम टेक्सचर भी चेंज कर पा रहे हैं। ओके करते हैं, देखिए कुछ ऐसा फ़ोटो बन के आया है। क्लियर है? तो इसी प्रकार से हम फ़ोटोज़ को बना लिया करते हैं। यहाँ बहुत सारे फ़िल्टर हैं, फ़िल्टर से हम फ़ोटो को काफ़ी अच्छी सुंदर बना सकते हैं और अलग-अलग स्टाइल में जाके उसे सेव कर सकते हैं। एक और देख लेते हैं बीच में से कोई, मान लीजिए प्लास्टिक रैप हम कर रहे हैं। अगर हम प्लास्टिक का देखें फ़ोटो, प्लास्टिक के पॉलीथीन में होगी तो ये कैसी लगेगी? ओ, ये मैंने हाईलाइट स्ट्रेंथ थोड़ी सी कम कर दी है, ये डिटेल है और स्मूथनेस है। कितनी ज़्यादा चिकना लगेगा ये फ़ोटो, ज़्यादा करेंगे तो ज़्यादा चिकना लगेगा, कम करेंगे तो कम चिकना लगेगा, स्मूथ हो जाएगा। ओके करके देखते हैं, ये देखिए ऐसा बन गया प्लास्टिक के फ्रेम में। प्लास्टिक लगी है ना इसके ऊपर, तो ये कुछ ऐसा दिखाई दे रहा है हमें। हाथ भी देखिए, तो प्लास्टिक के फ्रेम को हम ज़्यादा कम कर सकते हैं, अलग-अलग तरीके से लगा सकते हैं। तो ये फ़िल्टर हो गया हमारा, जो हमने आर्टिस्टिक दिया था। इसमें हम सारे के सारे क्लिक करके देखेंगे, अलग-अलग तरीके के ऑप्शन दिए हुए हैं, अलग-अलग तरीके के फ़िल्टर दिए हुए हैं, जो कि हम यहाँ पर यूज़ करके लगा सकते हैं। तो ये आपको खुद करके देखनी है, आपको मालूम पड़ जाएगा किससे कैसा चित्र बन रहा है। इसके बाद है ब्लर। ब्लर के लिए मैं कोई और फोटोग्राफ्स ले लेता हूँ। मैं डी ड्राइव में जाता हूँ। ब्लर के लिए मैं दो फोटोग्राफ्स ले रहा हूँ। एक फ़ोटो मैं ये वाली ले रहा हूँ, एक फ़ोटो और ले लेता हूँ कोई। अब मुझे ऐसी फ़ोटो लेनी है दूसरी जो कि थोड़ी साफ कम हो।
ये वाली फ़ोटो ले लेता हूँ। एक मैंने ये फ़ोटो ले ली है, इसकी आंखों में झुर्रियाँ काफ़ी दिख रही हैं। दूसरी मैंने ये वाली फ़ोटो ले ली है, इसके चेहरे पर आप देखेंगे तो इसका चेहरा भी आपको नेचुरल फ़ोटो है, इसमें बनावटी नहीं है, तो इसके चेहरे पर काफ़ी सारे दाग आपको दिखाई दे जाएंगे। तो हम दोनों फ़ोटो को ब्लर करके साफ करके देखते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं इसी फ़ोटो की। देखते हैं ज़रा, जब हम इसे ब्लर करते हैं, हम गए फ़िल्टर में और हमने किया ब्लर, ब्लर पर क्लिक किया तो ये हल्का सा ब्लर हुआ है। देखेंगे अगर आपको चेंजेस दिख रहा है तो, मुझे तो दिख रहा है बहुत हल्का सा। ये देखिए डार्क इस पैचेस जो हैं वो कम हो जा रहे हैं। थोड़ा और जूम कर देता हूँ मैं, देखिए हल्का सा चेंजेस आ रहा है। अगर हमें थोड़ा और ज़्यादा चाहिए तो ब्लर मोर कर देंगे हम, तो अब ज़्यादा आ जाएगा। ये आपको दिखाई दे भी रहा है। देखिए इसकी आंखें देखिए अभी चमक रही थी, अभी आंखें भी ब्लर हो गई हैं तो ये दिखाई नहीं दे रहा है। तो जब भी हम इस टूल को लगाएंगे हम क्या करेंगे, सेलेक्ट कर लेंगे, इससे हम मालूम पड़े। ये देखिए यहाँ बिल्कुल दाग से दिख रहे हैं और कंट्रोल जेड करने पर, मतलब ब्लर करने पर ये बिल्कुल ऐसे दिखने लग जाते हैं। कंट्रोल जेड कर देता हूँ। तो जब भी हमें ब्लर करना है हमें सेलेक्ट करना होता है। थोड़ा मैं कंट्रोल माइनस कर देता हूँ जिससे ये छोटा हो जाए। अब देखते हैं ज़रा हम यहाँ पर ब्लर है हमारे पास, स्मार्ट ब्लर बता रहा हूँ मैं, सबसे नीचे वाला सबसे पहले स्मार्ट ब्लर पे जाएंगे तो ये देखिए स्किन अभी ऐसी थी और कितनी एकदम शाइनिंग भरी स्किन हो गई है। स्मार्ट ब्लर का फ़ायदा क्या होता है, ये ना सिर्फ उन्हीं जगह पर चलता है जहाँ पर कि ये अपने आप से बाल वगैरह को छोड़ देता है, नाक को छोड़ देता है। जैसे हम सिलेक्शन करते हैं तो क्या करते हैं, सिलेक्शन करके जब हम ब्लर लगाते हैं तो फोटो हमारा क्लियर होता है। इसमें हमें सेलेक्ट करने की ज़रूरत भी नहीं है, बगैर सेलेक्ट करे ही कर देगा। मैं तीन का ब्लर दे रहा हूँ, आप भी तीन का दीजिएगा, इससे ज़्यादा स्मार्ट ब्लर मत दीजिएगा। देखते हैं ज़रा, ये देखिए स्किन कितना ज़्यादा स्मूथ हो गया है एकदम। आंखें देखिए, इनने आंखों को छोड़ दिया है, आंखें भी ओरिजिनल लग रही हैं, लेकिन क्योंकि ब्लर होने की वजह से नीचे तक पूरी सिलेक्शन हो गया। बालों को इसने नहीं किया है, हल्का हल्का सा कुछ चेंजेस आपको लग रहा है, बाकी बाल भी वैसे के वैसे ही हैं हमारे। आंखें भी पूरी दिख रही हैं, होठ और नाक के नथने भी दिख रहे हैं, बाकायदा जो स्किन है बस वो आपको एकदम काफ़ी साफ दिख रही है। अभी ऐसी थी, अब देखिए ऐसी कर दी है हमने। थोड़ा बड़ा करके देख लीजिए आप, ऐसी थी और ये देखिए ऐसे हुई, एक एक दाग इसका गायब हो गया है। ये स्मार्ट ब्लर का फ़ायदा है। आपको उतना ही स्मार्ट ब्लर देना है जिसमें कि आपकी फ़ोटो अच्छी लगे, बनावटी ना लगे। और अगर आप प्रॉपरली देना चाहते हैं तो आप इसे सेलेक्ट कर लीजिए, जैसे कि मैंने बताया था। ये मैजिक टूल को ले लीजिए और मैजिक टूल से इसका चेहरा सेलेक्ट कर लीजिए। जब आप चेहरा सेलेक्ट करने के बाद इसे देंगे तो उसके बाद ये ऑटोमेटिकली सिर्फ उसी जगह पर होगा जो जगह हमने सेलेक्ट कर रखी है, सिर्फ उसी जगह को ये लेगा और उसी पर ब्लर को चलाएगा। जैसे कि मैंने अभी इतना सेलेक्ट किया है तो स्मार्ट ब्लर सिर्फ इसी के ऊपर चलेगा। देखिए बाकी स्किन इसने छोड़ दी है पूरी, बाकी किसी जगह पर ये नहीं चल रहा है। तो ये स्मार्ट ब्लर का काम है फोटो को साफ करने के लिए। इसके साथ ही मैं एक चीज़ और बताना चाहूँगा, यहाँ पे एक ऑप्शन होता है नॉइज़, नॉइज़ में भी ऑप्शन होता है मेड इन। हम इससे भी ये ब्लर दे सकते हैं। अभी एक है, देखो तीन इसमें भी देख के मैं आपको दिखाता हूँ। देखिए मैंने इससे दिया तो क्या हुआ, ये धुंधला हो गया, इसकी आंखें भी ऐसा लगने लगा हमने कुछ इस पर चलाया तो आंखें हमारी धुंधली हो गई हैं। तो हम क्या करेंगे, पहले फोटो को प्रॉपरली सेलेक्ट करेंगे, फिर थोड़ा सा स्मार्ट ब्लर लेंगे, मान लीजिए डेढ़ या दो तक का, और डेढ़ या दो हम लेंगे नॉइज में मेड इन, और फिर उसके बाद हम देखेंगे तो जो चमक आएगी चेहरे पर वो कुछ और ही होगी। तो अब ऐसे करके देखेंगे यहाँ पर। अब मैं गुशन ब्लर बताता हूँ। सबसे पहले मैं कंट्रोल माइनस कर ले रहा हूँ, ब्लर में गया, मैंने कहा गुशन ब्लर, क्लिक किया, ये देखिए गुशन ब्लर है। पूरी तरीके से हम फोटो को ब्लर कर सकते हैं, जितना चाहें उतना, जितना चाहें उतना हम फोटो को ब्लर कर सकते हैं। यहाँ पर एक यहाँ पर ब्लर और दिया है, मोशन ब्लर है। इससे हमें, मैं देख लेता हूँ, कोई एक फ़ोटो ले लेता हूँ मैं, जैसे कि बाइक वगैरह की। मान लीजिए मैं इसमें से ले लेता हूँ, एक चलती हुई बाइक की फ़ोटो ले लेता हूँ। ऐसी फ़ोटो लेना चाहता हूँ जो बिल्कुल ओरिजिनल लगे। चलिए ये वाली बाइक ले लेता हूँ मैं। ये देखिए मैंने बाइक ले ली है, ये बाइक खड़ी हुई है फिर भी चलती हुई लग रही है। क्यों? इसके पीछे का जो बैकग्राउंड है ना उसे ब्लर कर दिया गया है, वो भी मोशन ब्लर। मोशन ब्लर करने से क्या हो रहा है, अब देखिए इतनी तेज बाइक चल रही तो बाइक साफ दिख रही है, लेकिन पीछे के चीज़ें जल्दी जल्दी निकल रही हैं। इससे हमें मालूम पड़ रहा है कि ये फोटो, ये जो बाइक है बहुत तेज़ चल रही है। इसी प्रकार से पीछे का बैकग्राउंड अगर हम ना करें और हम अपने बैकग्राउंड को करें मोशन में ब्लर करते हैं, थोड़ा ब्लर को बढ़ा लेते हैं, और देखिए ब्लर भी चारों तरफ हो सकता है, ऐसे भी हो सकता है। ये देखिए मेरा माउस का पॉइंटर देखिए, आप किसी भी साइड पे आप इस ब्लर को लगा सकते हैं।
तो हम तो आगे की ओर भगा रहे हैं चीज़ों को, और ओके कर दीजिए। अब लग रहा है ये फ़ोटो बहुत तेज़ बाइक भग रही है, पीछे का बैकग्राउंड तो भग ही रहा है, साथ साथ ये बाइक भी भग रही है। तो मोशन ब्लर देने से हम किसी भी चीज़ में मोशन ला सकते हैं, मतलब स्पीड ला सकते हैं, उससे बनता है आपका मोशन ब्लर। रेडियल ब्लर करेंगे तो किसी भी चीज़ को गोल घुमाया जा सकता है। मैं आपको ओके करके दिखा देता हूँ। ये देखिए रेडियल ब्लर, ये देखिए पहिया ऊपर की ओर जा रहा है और ये नी-, नीचे वाला पहिया, पीछे का पहिया जो है वो नीचे की ओर जा रहा है। तो ये गोल गोल फोटो हमारी घूम रही है प्रॉपरली। तो इसे हम कह रहे हैं मोशन ब्लर के बाद आ गया गॉसियन ब्लर था, ये रेडियल ब्लर था ये। इसके बाद स्मार्ट ब्लर मैं आपको बता ही चुका हूँ। कंट्रोल जेड कर देता हूँ, नॉर्मल हो गया फोटो। तो मैंने आज फिल्टर में आपको आर्टिस्टिक में दो तीन blur filter बताए और कैसे आपको यूज़ करने हैं ये मैंने आपको बताया। अगर कोई फिल्टर आपको यूज़ करना नहीं आ रहा है तो मुझे कमेंट्स बॉक्स में बताइएगा, मैं आपको बताऊंगा कि फिल्टर को आप कैसे यूज़ कर सकते हैं। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक और शेयर कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन पर क्लिक करना बिल्कुल नहीं भूलेगा। Nice meeting you guys.